इस अब गाइस इस कामरान सुल्टानी फ्रम तिंक प्लान डूइट आज हम एक बहुत ही खूब सर्च चीज़ को अनबॉक्स करने चाहरे हैं जो के मार्किट में आज कल बहुत ही ज्यादा अवेलिबल है तो यह खुब सर्च सी एक वाच है टी 500 स्मार्ट वाच जो के एपल कलॉन की रेप्लिका में ही समझी जाती है तो इसको हम आज अनबॉक्स करने जा रहे हैं फिर हम आपको इसके फीचर्स के बारे में बताएंगे कि इसमें क्या क्या नए फीचर्स है और कॉपी के एट में अगर देखें तो इसमें क्या क्या चीज़ें जो है वो आईफून से रिलेटेड इसमें कॉपी की गई है तो सिम्पल सा ह cantile box है यह इसको हम अंबॉक्स करेंगे तो इसके box के उपर कुछ भी नहीं लिखा होता तो जिसको अंबॉक्स करेंगे तो यह हमारी स्मार्ट पॉच इसमें हमारे पस 2 straps होते हैं स्ट्रेप्स जोके अच्छी क्वालिटी में हैं ठीक है इसके साथ हमारे पास और क्या क्या चीज होती है इसमें कौन कौन से फीचर है हमारे पास सबसक्रे वcommittee नियर कर जो जाएक है इसके बार हमारे पास फंक्ष्ण में देखे तो बहुत से स्क्राइम उठ जाता सक्राइए dozen इस करते हैं जूस्पर जूए करने हैं इसके बार हमारे पास है जी और आईफून से जो आईफून सीरीज में सीरीज सिक्स में जो है वो रपलिका में यह एड़ किया गया इसमें कोई भी टाइम आउट सेलेक्ट करें और इसको ओके करें तो यह आपकी स्क्रीन पर सेट हो जाएगा इसको आप चेंज भी कर सकते हैं डिपेंड डिपेंड उन तो अब है जी इस वाच को चार्ज कैसे करने है चार्ज करने का तरीका बहुत ही असान सा तरीका है इसके स्ट्रैप्स को हम रिबूफ करेंगे रिबूफ करने के बाद हम इस वाच को इस बटन को और नहीं आप स्टेबल है लेकिन क्राउंज है नार्बली बार्ट नहीं करता तो इस वाच को हम चार्ज के पर लगाने के लिए क्राउं को इसकी मदद से ऐसे अटैच कर देंगे अब ये बार्ट चार्जिंग के लिए रेडी है तो ये ये थी हमारे पास एक खुबस्षी स्मार्ट वाच टी 500 जिसका हमने आज रिब्यू किया जीर अची अची वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो न